यह गाईज वेलकम बैक टो सोलो मोटो व्लोगर्स मैंने कल रहा हूं एक राइड पर यह बिंटर राइड होने वाली है मैं भी जा रहा हूं मनाली हो सकता है कि मनाली से पहले मैं कसौल जाओं तो आपको अपडेट कर दूं को रश्ते में अभी बस हलका सा अपडेट दे रहा बाकी इस ब्लॉक के नदर भी देने की कोशिच करूंगा ठीक है है वाहिस साब लॉंग राइड जा रहा हूं ज्यादा लॉंग नहीं है बड़ दोजार बंद्रास अगले में ते तो रहेगी अब डाउन तो गाइस गड़ी इवनिंग पेट्रोल का रेट है पावर है वान फुल कर देना हां नॉर्मल और थोड़ा इसमें भी डाल देना तीन चाल लीटर इसमें डाल देना ठीक है पेट्रोल है पेट्रोल की टंकी है इसी का एक है इसी की साथ ने ने अलग से लगा रखी है पैज़ा है फॉप आपको वाइजर हटा दिया है मैंने तो सामने रोड का व्यू अच्छा लग रहा होगा बस बोले बावा साथ देना अभी तो निकला ही हूँ अभी हाइवे की नजर नहीं दिखी है हाइवे की नजर भी जल्दी दिखेगी तो काफी सारा खर्चा हो गये इस राइइट पर अज अभी तो राइट शुरू हुई है और खर्चा पहले ही बहुत हो गया है तो कोई नहीं तो गयस अभी क्या हुआ बाइक रोड पर ऐसे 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 कर रही थी तो मैंने बार बार दिखा, फिर मैंने एक जगा चेक करवाया, उसने बोला कि इसमें मैं हवा भर नी सकता, मैंने बोला चेक तो कर तो कम से कम तो उसने चेक कर ली, वो कह रहा है हवा बहुत कम है, मैंने बोला पंचर तो नहीं है, अब मैं साथ पेटोल पंप्स पे गया, सब अब ये नॉजल जो है इसने काम किया और बंदे को मैंने 20 रुपे भी दिये इसी बात पर दोनों टैरों में हुआ कम थी अब ये बाइक सही चलेगी एक जम सीधी वे तक बबलिंग कर रही थी ऐसे ऐसे चल दी ती रोड पर हमजा आएगा चलाने में बाइक पर थोड़ा सा टार्मैक रोड है एकदम मस्त अब सही चल रहा है एकदम होई मैं कहूं कि वेट तो सारा एकवली डिवाड़ीड है तो यह ऐसे ऐसे क्यों कर रही है क्या चक्कर क्या आप देखो आप बिल्कुल सीधी चल रही है एकदम हल्की फुलकी तरदर होगी अब हमने अल्मोस्त सब्सक्राइब करें लिए गाइस कुंडली अभी मात्र साट क्या असपास किलोमेटर चले है आया अब एकदम क्या सही चल रही है वाइक हवा लिटरली कम थी और मैंने घर से निकलते पक्त चेक नहीं करवाया है है यह नहीं तो अभी कांड हो जाता मतलब फालतु में दिक सब्सक्राइब करें यह से तो गाइज यह सीन है कि अभी साड़े नौही बजी है शायद से शाम के यह रात के समझे लो तो हमालियन का जो फिफ्ट गेर पर पिक अपना हम मतलब अल्टिमेट है का जब सीधा मतलब हलका सा विधिन 10 10 सेकंड जाद ही बोल दी मैंने फाइफ सेकंड के पहुंच जादी वांट्वेंटी में और मैं भी थोड़ा देख दा के चला रहो एकिस मैंने पैनियर्ज लगाए है तो मुझे थोड़ा समहल के चलना है रोड पे ताइस लाजवा ब्लॉग म आपको परण दिखाने की कोशिश की जाएगी इस व्लॉग के अंदर क्योंकि ये व्लॉग टू है इस वाली राइट का का सॉल में बढ़िया सा होतल लिया जाएगा या रिवर साइट कैंपिंग वाला लिया जाएगा जो भी है बहुत मजा आने वाला है और इस मूर्थल गया है पीछे मननत था एग जिलमी लाबा है है हुआ है हाई है ह्वाई अट्डा ढावा खाई जाए हाई है हवाई जाज वह भी दोधो आया है आप पर गॉराओ मैं ता फ्रिवर लग रहा था है अ मरीक सुदे गाई आइज हम परिक सुदेव रहा है खड़े होनी की जग में डाल आल निया मुणा लुखा कि से कभी अंडे खारहूं में भी भूछाधा ठेंडरे भाई भाई भी भॉंकर वाली घंडर से खड़ुजिक्छे यह घड़ी अपनी पीछे और अपनी भी पीछे इस कह थीक्ट कॉनिस सहजा थ लनी land 112 पर आपिश्टा के वो आ रहे है, मेरे परसनल रप्लाई की, आल लू बेस्ट वर राइड एंवर्थिटिंग तो यह शॉप है, मैं का रहो अंडे अंडे कास्या डाल देश्टा? अंडे कास्या डाल देश्टा? ताल तोड़ा सा, अलका सा प्याज डाल देना और जटी डाल किना अगर हो तोड़ी बहुती है यह रहे अंडे और यह री चाय अब इसे खाएंगे और फिर चलेंगे आगे एक देट गंटे में चंदीगड पहुंच जाएंगे चाय पी के मज़ा गया गाइस आओ फ्रेंड्स चाय पी लो अंड़ गाइस बाइक अपनी आखड़ी है बोरा हेलमेट चलते हैं अब आगे बोरा हाइवेस सामने यह चंदीगड पहुंच जाएंगे देड़ गंटे में मिलते हैं सिधा गोपरो पे कोशिस तो गाइस देगो सोलो राइडिंग का फुल मज़ा है रस्ते में जाते जाते राहूल भाई मिले बल्लब गड़ से ब्लॉक कर रहे हैं और यह कौनसी है 250 GX भाई सही लग रही देगो बंदा शादी में जा रहा है और सोलो राइड करते ब्हु Tabii time you do to stay home 10 अ बखने इभी सही है और ठावंध हो जारे मना यह बस पहुंचने वाले हैं चंदीगाड़ फी अज़्क हूशे पहुंचने वाला हो नहीं आदय से अग्राइड क缺नब सोस्तत प्रायड का अपना ही मज़ा होता है वापना ही मज़ा होता है और गुह से वह आज़ एक चंडीगड में एंट्री ओच की है अज है तो कमार हो गग गज़ एड़ बजे रात को चंडीगड पहुंच गज़ और गूगल पर दिखा रहे है गाईस कि मैं साढ़े आठ नौ बजे तक कसौल पहुंच आगाई गाईज पाहड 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 सामने में चार महिने बाद पहाड पर स्राइब रात को साड़ तीन बुगे पाहड आंथर करना मैं तो वा अपर टर्म बन रहे हो और यह फ्लाइवर जाएगा सिदा वह पाँछ गंटे के अंदर गाइज आपको इंफॉमेशन दे रहाँ बहुत ही इंपोंटे है पाँच तरह अब यहां से सिंगल लेन स्टार्ट हो गए है इस मैगी आ गई है पहाड में गुच्छु का हूँ आगी खाते हैं सुबह होते ही गोप्रो पे कंटीनु करेंगे अभी मैं विलासपूर पहुंचने वाला हूं बस 15 किलोमेटर बचा है यहां पर फ्रेश होने के लिए चाहे और मैगी खाई और यह अपनी बाइक है कैसी लग रही है आप को दिखी सकता है क्रिष्णा टूरिस धाबा और यहां से पंद्रा गिलोमेटर दूर बिलासपूर है ठीक है अभी जब मैं आया था तो यहां पर धुन नहीं थी अभी बट मुश्किल सफर अब स्टाइट हुआ है अभी तक तो फिर भी कावर हो गया था अब दिक्कत हैगी थोड़ी सी थकान होगी आज आप देख रहे हो पूरा सफेद है वो तो यह देखो गाईज तो मैप देख देखके चलना पड़ रहा है पन्ना कहीं पर गुसादे गा तो इस अब पांच होगे हैं गाईज एक घंटे में रोश्नी हुजाएगी तो इस बहुत एक्सपिरिंस से होता है ऐसी राइट करने के लिए ना सुबह के साड़े पांच बज रहे हो और मैं पांड में गुश्चो काऊं तो अब कहीं भी फट सकते हो अब कुछ नजर नह मुझे लगता है अंसे लगना वे अगे में लक्ष्मी हॉलिडेस करके कैं कंपनी क्राइश है उसका बसे चलने है और वह इतनी जला रहे है भाई सांगे इतनी तेज चला रहे है वहाँ इतनी जला रहे वह इंदभ और ऐसे मोड़ है वह इंदनी पहुंच जाये तो फिर वहां से ब्यास नदी जो है चलने ही स्टार्ट हो जाएगी पंडी 45 किलो मीटर है और मनाली 155 ओमाइगाड तू मच अब यहां पर यह अटग गए है हम निकल जाते हैं अपना यही वो बस यही है वो बस भाई जो चला रहा था हम निकल गए अपना बढ़िया तरीके से अब यहां से शायद हेर पिन कर जा सारे के सारे तो वैसे मैं आज जो स्टे करने वाला हूँ वो कासॉल में करने वाला हूँ था हिप्पी विलेज ऑफ इंडिया जहां पर हिप्पीज रहते हैं इस्राइलीज रहते हैं वहां पर मिनी इस्राइल बोलते हैं कसॉल को इंडिया का पर कसॉल से तोश बगारा बलाना हीर गंगा काल पुल गा तुल गा जा सकते हो सुंदर नगर रहगे 18 km ट्रीटर्स सीन राइट नाओ आर्सम वाइनली गाइस अल्मॉस्त अल्मॉस्त अबा हो गई है अल्मॉस्त है अज मैं अल्बड़िया बाइकिंग लिए आढ़े साथ बजे में चला था और देट बजे में चंदीगड पहुंच गया विद टू स्मॉल स्टॉप्स लक्ष्मी होलिडेज वाले को इतनी जल्दी है यह ओभाई तो इतनी लंबी बस उपर से इतनी तेट चड़ा रहा है याद बंदा मुस्कुराएं आप सुंदर नगर में हो दी आट अफ मोमन्स क्लब लेट 625 किलोमेटर मनाली 136 कुलू 93 किलोमेटर मंडी 25 किलोमेटर लेट्स गूज़ाएं सामने से सुनराइज होने वाला है वास सामने दिख रहा हो आपको साफदान दीरे चले है वेलकम दून्दनगर हार्ट अफ हिमाचल है वही संदरनगर यह ब्यास ने दीए लेफ्ट में जो दिखने ही रही है क्योंकि दुन बहुत जादा है लिटरली बहुत जादा दुन है भाई साब आइस ठंड लगरी है हाँ पर बहुत जादा सीन देख रहोगाई आप सीन सीन होई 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 गुल्फी जम गई है गुल्फी काईस विजिबिलीटी होई है जीरो एकडम ना आप देख सकते हो सीन आज की सुभा का हाथ एकडम चिल्ड हो रहे हैं यह गलब्स काम नहीं कर रहे हैं ऑफ रोड़िंग वाले हैं अबिसलिए कैसे काम करेंगे बट अब मैं कितने गलब्स करी करता हूं और कितनी बार चेंज अब और यहां पर तोड़ी लकड़ी में मिल दे इसायद लेकिन सब गीली पड़ी है हाँ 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 अच अच खाय दोंदी दोंद है गाई चारो दूरम हो यह देखो कुछ नजर नहीं आ रहा आगे तुकाईज अभी रुके हैं यहां पे थंड बहुत जादा है बहेंकर पीछे देख रहो आपकुछ नहीं दिख रहा है कहीं पर भी चार तरफ पहाडी पहाड यहां पर यहां पर जो दाओंगा लेकिन भहिया मिलगे एक बहिया ने बड़ी हल्प कर ईश्का यहां पर देखो जला लिया था नीचे देख लो आप यहां चलाया था यह रहा और यह खड़ी अपनी पाइक मैंने कैप निकाल ली पैनियर्स का फायदा उठाओ डखकन खोला लॉक से कीदा कैप भारात में आ गई अगर अभी शैडल बैक्स होते तो वह कवर्ड होते पूरे बंजी कॉट से बंदे होते हैं खैंस खैंस यह निकालना पड़ता है ठंड में हाथ में लग भी सकती थी तो यह एक फायदा है पैनियर्स का और अच्छा प्रफॉर्म करने को दिक्कत भी आए भी तक खाना दिया था मॉम ने थैंक्स टू मॉम तो वह ने खा ली ठंडा ही खा लिया क्यों आप चलते हैं आगे मुझे लगता है अब टाइम लगेगा क्योंकि आप देख रहों पीछे बिल्कुल धुन्दी धुन्द हो रही है और संदुप्वार्स आम में फाइंड ही मंदी थैंक्स को मंदी मंदी में आके संदुआ है खुरत देटा को नमस्कार मेरा इस आप लिखने नजारतों बहुती खुबशूरत है वियास नदी है और यह रश्ता बन गया है काम भी रत तक बन गया है प्रुबश्वार्स प्रुबश्वार्स हर हर महादेव चाप ब्यूडिफुल लग रहा है ना पंडो डैम पंडो डैम उसाथ में ब्यास नदी है यह नदी है विसे परे डैम बना के पानी रोक रखा गजब का यार गजब ऐसा नदारा नहीं है यार वहाँ पर न उत्राखंड में तानी क्यों गाइज बताना जरूर क्या ऐसा नजारा उत्राखंड में है भाई एक्षिडेंट गाइज भाई आप देख रहे हैं टनल्स टनल्स का काम चल रहा है टनल भाई सहाब गोटल मून रेस्टोरेंट यह कब को लाएब है गाइज आप देखरो फ्लाइओवर सामने है ओ भाई गजब यह फ्लाइओवर जो है बहुत दूर से आएगा और यह चैनल के अंदर गुसेंगे यहां से और गुसने के बाद फिर आगे कहां निकलेंगे वो किसी और टैनल से बाहां निकलेंगे हाई गाड क्या बनाई है यह देखो भाई साहब यह भी बिरिज बनाया है निया कंस्रक्शन चल रहे तकड़ी वाली भाई इसको पूरा वो बनाएंगे स्विस्जिलेंड स्विस हिमाचल को यह देखो इतना निया बिरिज बना दिया है यह रस्ता है टैनल के इंदर जाने का यह कनेक्ट होगा है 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 जैसे वह मूवी में नहीं है एक मूवी है वाईस यह कि आप देख रहे हैं यह रस्ता जा रहा है सामने थाची वाली और पंजार वाली और यह शुरू हो गया और टनल कि आपकी लंबा टनल है गाई देखेंगे कि और कि आपके लेकर आपके सुड़ल आपकी चार्श देखेंगे कि अवेड़ल आपकी कि यह दूशाब झापके कि यह कि आपके कि आपके कर दो कर दो कर दो कर दो के लेकित प्रस्प जाना है कर दो कि अब कर दो तुम्यार जाना याफ है कि अए इसी रोड से आएगा ना वह पीछा वह दो आता दा या यह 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 न हमना प्रा ना झाल झाल यूबर नाजन काल जूँचर खाहिए जूँचर दो राइस यूशली आस्ता साटो चुगाई मैस थक्वान ओमली है 15 km बच्चा है यह होता है हमेशा ना मादा घंटा दिखा रहा है अभी फाइनली यार पहुंच ही गए कसॉल अभी पहुंचे नहीं है भी अभी भी पांच किलो मेटर दिखा रहा है लेकिन अब नीन नी आ रही और नजारा काफी जादा ब्यूटिफुल है अब यहां पर कोई नीचे रिवर्साइड कैम्प मिल जाना है तो मजा आ जाएगा यार जंगल कैम्पिंग टाइप्स रिवर्साइड चकट आगला अब यह भी सही है तो चलो कसॉल ओ मैजिक व्यूटिफुल गाइज होटल का नाम है गुडवाइब्स ओनली 420 गाइज कसॉल पहुंच गया हूँ और यह नीचे देख रहा हूँ अब लग्श्री कैम्स है नीचे रिवर फ्लो हो रही है अब दिखाता हूँ नीचे से जाके न अच्छे से वहां से आया हूँ मैं वह जहां पर वह गाड़ी खड़ी है और यह मेरा रूम है सामने और इनके पास काफी कुछ है सामने आप देख सकते हैं वहां बैठने का है कि वहां पर भी कैम्स है थोड़े सस्ते वाले वह लज्जरियां और यहरी रिवर और यहां से दिखता है बरफ का व्यूप कि वह सामने है कि करसौल के बढ़िया वाले व्यूप के साथ घर का खाना यह मुझे साथ तो आने में आए होगा है कि गाप भी कैम्स लगे हो से ट्री है और यहां पर रेश्टोरेंट्स है डोती बलब तीन चार बैटनी जराने आपर बॉनफार भी जला सकते हैं और यहां जाएंगे तो यह रिवर बहर ही सामने कि कि अ और आप और नीचे रेस्चेरिजिए है और यहां बने हुए हैं यह बने हो बड़े काड़ेज कैम्फs बहुत बड़े-बड़े लक्षरी कैम्फ बने हुए में और छोटे वाले हैं वहाँ पर यह काफी बड़े वाले हैं ये फैमिली या फिर ग्रुप्स के लिए हैं ये ऐसे गैलरी सी है बाहर बैठने के यहां पर यहां बैठ के फना व्यू देखो खाना वाना खा सकते हो सुबा उटके चाय पी सकते हो यह रूम है सही मिल गया रूम गाईज फोर ट्वेंटी गुडवा तो शमलाना विलेज जाओंगा मैं कल तो वोगले व्लॉग में आपको देखने को मिलेगा गाईज आपको मज़ा आपको मज़ा आयो इस व्लॉग में थक्या तक काफी में तीन चार गंटे की नेंद लेके मैंने कमस्टे कम भी मतलब 15-20 गंटे राइड की है इच इस बिग इस बिग देखने को में मैं सेल्फ की इतनी राइड में कर लेता हूं थैंक्स टू रॉयल एंट फिल्ड की उन्होंने ऐसी बाइड दी बेर को मज़ा गया भाई की कोई दिक्कत नी है रस्ते में ठीक है वैज मैंने मंगवाई पास्ता अभी के लिए 420 कैंपस होडल कर रहा हम है 420 वाइबस यह मेरा रूम है वहाँ वाच्रूम है और इदर भी गैलरी जी है जहां से मेरी बाइक दिखती है वो खड़ी मेरी बाइक आवे सीन ऐसा है जच अभी si यह ताविई कि आसं बाइक इपन है वो बाइबस 1310 वाइबस यह प्राइबसे थेपी वो दूसरा होटल है सामने यह वाला यह अपना है क्रिस्मस प्री यहां पर क्या है बैठने का सीन है पूरा बैठ के खाना खाओ चिल करो अराम से यहां भी बैठ सकते हो यहां पर भी कैमस है सामने काफे 420 यह भी सही है अंदर बैठ के खा भी सकते हैं यहां पर आग जला के बैठ सकते हैं काफी बड़ा होटेल है यह बागी काइस रिवर की बात की जाए तो यह रहा रिवर वो क्या सेक्सी है यहां पर इस ब्लॉग को यहीं तक रखते हैं आयोग आपको मज़ा आए होगा फरिदाबाद से लेगे कासौल तक का व्लॉग कैसा लगा आपको जरूर बताना मैं रुकाँ काफे 420 गुडवाइब जोनली में और मैंने पास तक हाली है पेड बर गया बढ़िया रिवर सा है बहुत अथी वाईबर सामने जंगल है पूरा पीछे की साइड यह देखो पूरा जंगल है वहां पर सामने